तो तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से कार जो है वो बुरी तरीके से डैमेज हो गई है, परकच्छे उड़ गए हैं। सपा के अधिवेशन से वापस लौट रहे थे, जिसके बाद से हादसा हुआ, सड़क हादसा। जब इस बारे में जानकारी मिली पूर्व सीएम akhilesh yadav, सपा अध्यक्ष akhilesh yadav को, तो उन्होंने तुरंत पीड़ितों को आनन फानन में सैफई अस्पताल में भर्ती करवाया। आपके टेलीविजन स्क्रीन पर एक्सक्लूसिव तस्वीरें आप देख सकते हैं कि किस तरीके से कार की खरपच्चे उड़ गए हैं। तो इटावा में SP नेता पीडी तिवारी की गाड़ी दुर्घटना हो गई। तस्वीरें आपके टेलीविजन स्क्रीन पे। इस दुर्घटना में उनकी पत्नी और कार चालक भी घायल हो गए। पीडी तिवारी SP के आगरा अधिवेशन से वापस लौट रहे थे, उसी दरमियान सड़क हादसा हुआ। बताया जा रहा है कि करहल में उनकी कार हादसा की शिकार हो गई और हादसे में SP अध्यक्ष akhilesh yadav ने जब इस बारे में जानकारी मिला तो उन्होंने तुरंत अपना काफिला रुकवाया और घायलों को सैफई मेडिकल यूनिवर्सिटी में भर्ती कराया, जहां सभी की स्थिति खतरे से बाहर बताई जा रही है। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से गाड़ी पूरी तरीके से डैमेज हो चुकी है, शीशे टूट गए हैं, जिसके बाद गनीमत ये रही जो भी घायल हैं वो सुरक्षित बच गए हैं। तो मौके से प्रत्यक्षदर्शी हमसे जुड़ गए हैं, तो स्वागत है आपका। समझना चाहेंगे कि ये हादसा कैसे हुआ और क्या कुछ देखा आपने?
जी, प्रवेंद्र यादव बोल रहा था, सपा नेता।
जी।
पूर्व मुख्यमंत्री akhilesh yadav जी, उनके काफिले के साथ गाड़ियां चल रही थी, उस पीछे से एक स्कॉर्पियो गाड़ी आ रही थी, वो भी हमारे काफिले के साथ थी।
जी। जी।
तो आगे डो, डॉगी आने से ये गाड़ी पलट गई दूसरी साइड जाके।
हम्म।
उसमें सपा नेता थे दो लोग, एक सपा नेत्री थी लखनऊ से, तो तीन लोग घायल हो गए हैं।
जी। जी। चलिए, तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो आपको बता दें, प्रत्यक्षदर्शी ने बताया कि अनियंत्रित होकर कार पलट गई, जिसके बाद से यह हादसा हुआ। आनन फानन में घायलों को सैफई अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां स्थिति खतरे से बाहर बताई जा रही है। तो आपको बता दें, सीएम, पूर्व सीएम akhilesh yadav के काफिले को उन्होंने रुकवाया। इसके बाद से घायलों को तुरंत उन्होंने अस्पताल में भर्ती कराया, जहां इलाज चल रहा है और सबकी स्थिति ठीक बताई जा रही, खतरे से बाहर है।
तो आपके टेलीविजन स्क्रीन पे एक्सक्लूसिव तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। इटावा में SP नेता पीडी तिवारी की गाड़ी दुर्घटनाग्रस्त हो गई, वहीं उनकी पत्नी और कार चालक भी घायल हो गए। बताया जा रहा है कि पीडी तिवारी SP के आगरा अधिवेशन में वापस वहां से लौट रहे थे कार्यक्रम से, तभी करहल में उनकी।